मैंने कई वायरल वीडियोस में देखा है कि हम बीटरूट से अपने बालों को बरगंडी कलर कर सकते हैं। क्या आपने भी ऐसा कुछ सुना है? तो इस बात को प्रूव करने के लिए मैंने भी एक experiment किया। तो इसके लिए मैंने एक बीटरूट लिया, उसे छोटे छोटे पीसेज में काट कर मिक्सिंग जार में डाल दिया और ग्राइंड कर लिया। कुछ टाइम पहले भी मैंने एक experiment किया था बीटरूट से अपने बालों को कलर करने के लिए। उस वीडियो को भी आप जाकर ज़रूर चेक करें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये देखिए, मैंने बीटरूट का पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक लोहे के बर्तन में मेहंदी लेंगे और मैंने यहाँ पर चार चम्मच मेहंदी के लिए हैं। कुछ लोगों का कहना है कि मेहंदी से हमारे बालों में अच्छे से कलर नहीं आता है, तो सबसे पहले आप ध्यान रखें कि आपके बालों में ऑयल बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और जब भी आप मेहंदी लगाएं तो आपके बाल शैम्पू वॉश किए हों। अब मैं मेहंदी के रंग को और गहरा करने के लिए इसमें एक चम्मच आंवला पाउडर ऐड करूंगी। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और ये हमारे बालों को लंबे समय तक काला बनाए रखता है। अब इसमें हमने बीटरूट का पेस्ट ऐड करना है। बीटरूट हमारे जो स्कैल्प में गंदगी जम जाती है ना, उसे ये अच्छे से क्लीन करता है, साथ में ड्राइनेस को दूर करता है, डैंड्रफ से भी हमें छुटकारा दिलाता है। तो इस पेस्ट को हमने अच्छे से मिक्स करना है और साथ में थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करते हुए इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। इस पेस्ट को बनाते हुए मेरे मन में बस एक ही सवाल आ रहा था, क्या सच में बालों में बरगंडी कलर आएगा इससे? आपके मन में भी अगर यही सवाल आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर इस वीडियो को देखने के बाद ज़रा सा भी आपको लगे कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। अगर आपके पास भी कोई नेचुरल खास तरीका है बालों को बरगंडी कलर करने का तो ज़रूर बताना, ताकि मैं वो तरीका वीडियो बनाकर बाकी लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो इसे मैंने रात भर के लिए ढककर छोड़ दिया और नेक्स्ट मॉर्निंग जब मैंने इसे देखा तो इसका कलर देखिए कितना अच्छा है, जैसे कि अभी बालों में बरगंडी कलर आने वाला है। तो मैंने इसे मिक्स किया और अपने क्लीन बालों में अप्लाई किया। शावर कैप पहना और तीन घंटों के बाद बालों को सिर्फ सादे पानी से ही मैंने वॉश कर दिया और वॉश करने के बाद रिज़ल्ट देखिए आपके सामने है। तो आपको क्या लगता है मेरे बाल बरगंडी हुए हैं? देखिए मैं आपको सही रियल रिज़ल्ट बता रही हूँ कि जो मेरे ब्लैक बाल है ना, उन पर तो बरगंडी शाइन आ रही है, बट जो मेरे वाइट बाल हैं, मतलब कि रूट्स, आप रूट्स वाले बाल देख सकते हैं, उनमें मेहंदी का ही कलर आया है, कोई बरगंडी कलर नहीं आया है। तो इससे यही प्रूव होता है कि आपके वाइट बालों पर बरगंडी कलर नहीं आने वाला। और जिनके वाइट बाल ज़्यादा नहीं है ना, वो अपने बालों को बीटरूट से हाईलाइट कर सकते हैं, बहुत प्यारा कलर आता है। साथ में ये मास्क बालों को कंडीशनर भी करता है।